अब जी का सिलेक्शन करते टाइम पे हमें क्या क्या ध्यान रखना है, सबसे मेन जो आपको फोकस और सबसे मेन जो आपको ध्यान रखना है वो ध्यान रखना है कि भैया हमें इसका स्टडी मटेरियल मिलेगा या नहीं मिलेगा।
तो हाँ जी स्टूडेंट, आज की वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं, आज की क्लास में हम डिस्कस करने वाले हैं bcom ऑनर्स की हम बात कर रहे हैं, bcom hons semester 5 की। तो हम जो बात करने जा रहे हैं वो करने जा रहे हैं हम किस चीज़ की टॉपिक पे, आपका semester 5 जो है इसके अंदर ऑनर्स और sol वाले स्टूडेंट को सिलेक्शन सब्जेक्ट का ऑप्शन आ गए हैं। तो मैं अभी प्रोग्राम के भी बता दूंगा आपको और ऑनर्स के भी बता दूंगा, और रेगुलर वाले भी इससे थोड़ा आइडिया ले सकते हैं क्योंकि रेगुलर कॉलेज में अपना अलग ही हर कॉलेज का चलता है। तो इस पर मैं वीडियो बनाने का मुझे लगता नहीं है कि किस तरीके से सभी बच्चों को बताया जाए, लेकिन हाँ इसके अंदर लगभग लगभग सेम रहेगा। तो अगर मैं जाऊं इसके ऊपर तो यहाँ पे देखिए, आप ध्यान से देखेंगे तो आपके छः पेपर ही, अब ये समझ में नहीं आया आपको छः पेपर क्यों दे रखा है, अब मुझे भी नहीं पता du वाले आ, क्या प्लानिंग करते हैं, किस हिसाब से करते हैं, भाई वही जाने। मेरे हिसाब से जब सात पेपर बोला हुआ तो सातों का ऑप्शन आ जाना चाहिए, एक मेरे ख्याल बाय डिफॉल्ट कुछ भी दे देंगे एंड में जाके, तो वो रहने वाला है। तो सर यहाँ देखो तीन पेपर जो आपके हैं ना सिलेक्शन करोगे तो इसमें तो आपको ऑप्शन है ही नहीं। एक सबसे पहले income tax law and practice और बिजनेस इकोनॉमिक्स और मैनेजमेंट अकाउंट, ये तीनों तो आपको पढ़ने ही पढ़ने हैं। बहुत सारे बच्चे ऐसे थे जो कि क्लासेस भी नहीं ले रहे थे, बोल रहे थे अभी तो सब्जेक्ट भी नहीं पता, आप जो बता रहे हो वो होगा भी कि नहीं होगा, कंफ्यूज थे। तो भैया सब्जेक्ट्स आ चुके हैं, सब्जेक्ट्स यही रहने वाले हैं और आपके अब सबमिट भी करना है। कोई लास्ट डेट अभी तक, लास्ट डेट बताए कोई क्या अभी तक? अभी तक लास्ट डेट भी कुछ भी इसका नहीं बताया गया, एक स्टूडेंट का ही पैनल है ये। तो सर इसके अंदर देखिए सबसे पहले डीएससी, डीएससी के अंदर आपको कोई ऑप्शन नहीं दिया गया ऑनर्स वाले बच्चों को, बोला गया कि भैया यही सब्जेक्ट आपको पढ़ने हैं, बात खत्म, आपको यही सब्जेक्ट पढ़ने हैं, ऑनर्स वाले बच्चों की बात कर रहा हूं sol में यही सब्जेक्ट पढ़ना है और कुछ भी नहीं पढ़ना। तो इसकी तो बात ही नहीं करूंगा कि लेना है या फिर नहीं लेना है। अब जी में आपको बहुत बहुत सारे ऑप्शन दे दिए गए। अब जी का सिलेक्शन करते टाइम पे हमें क्या-क्या ध्यान रखना है, सबसे मेन जो आपको फोकस और सबसे मेन जो आपको ध्यान रखना है वो ध्यान रखना है कि भैया हमें इसका स्टडी मटेरियल मिलेगा या नहीं मिलेगा, मार्केट में इजीली चीजें मिल पाएंगी या नहीं मिल पाएंगी, टेन ईयर मिलेगा या नहीं मिलेगा, बुक्स मिलेंगी नहीं मिलेगी, ये सबसे मेन मुद्दा है। आपका इंटरेस्ट क्या है वो अभी जाने दो थोड़ी देर के लिए। अब कोई बच्चा बोलता है सर मेरा इंटरेस्ट तो इसके अंदर है, पॉलिटिकल साइंस साइंस के अंदर है, इंटरनेशनल रिलेशन, आपको इसकी ना तो बुक मिल रही है ना टेन ईयर मिल रहा है, du वाले ही बोल रहे हैं पढ़ लो अपने आप, एक रेफरेंस बुक दे देंगे, खरीद लो पढ़ लो, पेपर में जाके लिखोगे क्या। यहाँ पे आपका सबसे मेन एजेंडा है आपके एग्जाम को पास करना। तो इतने सारे ऑप्शन है इसके अंदर, जैसे कि फंडामेंटल ऑफ फाइनेंशियल मैनेजमेंट। अब देखो यहाँ पे एक मजे की बात है, fundamental of the financial management दिया हुआ है, जो कि आपने सेमेस्टर तीन में पढ़ा है। अगर सेमेस्टर तीन में आपने ईमानदारी से पढ़ रखा हो और अच्छे से पढ़ा हो तो ये सब्जेक्ट ले सकते हो, fundamental of the financial management. Exactly same ही रहेगा। अब I don't know ऐसा करते क्यों है, देते क्यों है, ये एक ही सब्जेक्ट को चार बार पढ़ा के क्या करना चाहते हैं ये पता नहीं। तो एक तो ये सब्जेक्ट चूज कर सकते हो आप। इसके बाद आपका डायनेमिक, ये सारे इकोनॉमिक्स, मनी एंड बैंकिंग, यहाँ पे आपको सिर्फ और सिर्फ दो ही सब्जेक्ट है। अगर मैं बात करूं चूज करने वाले तो एक है हमारा यहाँ पे, अगर मैं बात कर रहा हूं यहाँ पे चूज करने के लिए तो एक तो फंडामेंटल, और यहाँ पे एक चीज और भी ध्यान देना, यहाँ पे इन्होंने बीबीए, बीएमएस ऐसे लिखा हुआ है और कहीं कहीं पे इन्होंने कॉमर्स भी लिखा हुआ है। तो यहाँ पे आपके पास जो ऑप्शन है, या तो फंड फाइनेंशियल मैनेजमेंट ले लो, या फिर एक आपके सामने ये ऑप्शन अवेलेबल है लेने के लिए, और दूसरा एक ऑप्शन आप ले सकते हो यहाँ पे, क्या ले सकते हो आप, ले सकते हो मनी एंड बैंकिंग। कहाँ गया इकोनॉमिक्स, मनी एंड बैंकिंग। दोनों की चीजें स्टडी मटेरियल आपको इजीली मार्केट में अवेलेबल मिल जाएगी, टेन ईयर मिल जाएंगे और सारी चीजें मिल जाएगी। तो इसके अंदर यही दो ऑप्शन सेलेक्ट करना। हालांकि बहुत सारे ऐसे सब्जेक्ट्स दे रखे हैं, जैसे कि आपका सिक्योरिटी एनालिसिस, पोर्टफोलियो मैनेजमेंट, ये फंडामेंटल ऑफ इन्वेस्टमेंट है, या फिर ट्रेनिंग एंड मैनेजमेंट डेवलपमेंट, बहुत सारी चीज ऐसे ऐसे सब्जेक्ट है ना जो कि नाम से जज नहीं किया जा सकता इसके अंदर कंटेंट क्या होगा। तो मैंने आपको दो सब्जेक्ट्स बता दिए और इसका मैं डिटेल एफएम के ऊपर मैं डिटेल वीडियो भी बना दूंगा कि भैया इसके अंदर जो बच्चा सिलेक्शन कर रहा है उसमें क्या-क्या सब्जेक्ट्स होंगे और कैसे पढ़ना है। जो पिछली बार पढ़ा था वही है, जिसको नहीं समझ में आ रहा यूट्यूब पे वीडियो भी पड़ी हुई है, वहां से कर सकते हैं। जिसको क्लास से करना है क्लास भी ऑनगोइंग चल रहा है, वहां से कर सकते हैं। और पेपर का डिफिकल्टी लेवल मुझे बताने की जरूरत ही नहीं है कि एफएम का पेपर कैसा आता है और किस तरीके से रहता है, आपने दिया हुआ है सभी ने सेमेस्टर तीन में। पेपर नंबर सिक्स के अंदर आपको काफी ऑप्शन मिल गए, दैट इज चार। अब इसके अंदर मैं सजेशन दूंगा, जिन बच्चे के हिंदी मीडियम था वो ले लेंगे रंगमंच, या फिर वो दूसरा ले सकते हैं डिजिटल मार्केटिंग में ऑप्शन अगर आपको लगता है तो डिजिटल मार्केटिंग ले लो, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट ले लो, बेसिक आईटी टूल। तो मैं बताऊंगा इसमें से कोई भी ऐसा सब्जेक्ट नहीं है रंगमंच को छोड़ के, बाकी ऊपर के जो तीन सब्जेक्ट है शायद डिजिटल मार्केट का कुछ आपको मार्केट में मिल जाए, बाकी बीच के दोनों के आपको मार्केट में कुछ नहीं मिलेंगे।
आप परेशान, देखो नो डाउट सब्जेक्ट बहुत अच्छे बनाए, लेकिन भैया इसके लिए स्टडी मटेरियल नहीं है तो आपके लिए कोई लेना फायदा नहीं है। तो तीन ऑप्शन में पहले में आपको कोई ऑप्शन नहीं है, दूसरा में आप एफएम ले लो या फिर मनी बैंकिंग ले लो, और जो लास्ट वाला ऑप्शन है इसके अंदर आप रंगमंच ले सकते हो या फिर आप ले सकते हो डिजिटल मार्केटिंग का, जिसका आपको स्टडी मटेरियल दोनों चीजों का मिल जाएगा। तो ये था हमारा टोटल bcom प्रोग्राम वाले बच्चों के लिए जिनका पेपर सिलेक्शन आ गया, फटाफट भर के उसको कंप्लीट करके हटा दो आप, बाद में कहीं परेशान हो। एक सब्जेक्ट पेंडिंग है वो जब देना होगा दे देंगे।